नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं पेपर बोट का coconut water. ये आप सभी ने पिया होगा, काफ़ी पॉपुलर ड्रिंक है ये। और मैंने सोचा इस पर क्यों ना एक क्विक वीडियो बना दी जाए। और लोगों को बहुत सारे डाउट्स हैं इस प्रोडक्ट को लेके कि क्या ये बेनिफिशियल है, क्या ये coconut water पीना चाहिए। और सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है coconut water paper boat का वर्सेस real coconut water, इन दोनों में कौन सा बेस्ट है, क्या ये दोनों सेम है। सो, उसी से रिलेटेड आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ओके फ्रेंड्स, सो सबसे पहले हम बात करते हैं इस प्रोडक्ट के बारे में। पेपर बोट का ये जो coconut water है, इसकी पैकेजिंग में क्या क्या लिखा है, सो वो पहले डिस्कस करते हैं। सो, सबसे पहले लिखा है paper boat drinks and memories, उसके नीचे लिखा है coconut water, और फिर उसके नीचे लिखा है प्रोप्राइटरी फूड 14.1.2.1। सो ये FSSAI की एक लिस्ट होती है जिसमें आपका फूड कौन से कैटेगरी में आता है। सो आप देख सकते हैं जैसे कि इस लिस्ट में ये 14.1.2.1 में ये कवर्ड है coconut water paper boat का। ऑल राइट, सो फ्रेंड्स अब आ जाते हैं पीछे, इसकी पैकेजिंग के जो पीछे है न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन, उसमें क्या क्या लिखा है which is very much important. तो वो अभी हम डिस्कस करते हैं क्या लिखा है। सो, पर सर्विंग जो है इनका, ये मतलब 100 ml के इन्होंने हिसाब से दिया है। तो इसमें आपकी कैलोरीज है 22, protein 0, carbohydrates 5.5, total sugar 5, added sugar है इसमें थोड़ा सा 0.6 और टोटल फैट 0 है, कैलेस कोलेस्ट्रॉल है 0, सोडियम है 8.5। ये है दोस्तों 10 ml के हिसाब से। और ये जो बॉटल है that is 200 ml जो जो क्वांटिटी है। तो इस न्यूट्रिशन फैक्ट्स को आप जितने भी इसमें लिखे हैं इनटू मल्टीप्लाइड बाय 2 आप कर दीजिए, तो वो सारे न्यूट्रिशन फैक्ट जो भी इसमें मेंशन है वो इस बॉटल के अंदर हैं। ओके, तो अब आ जाते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स पे। सो इंग्रेडिएंट लिखा है इसमें coconut water 99% and sugar इसमें लिखा है sugar and preservative NISIN। तो इसमें प्रिजर्वेटिव भी एडेड है और शुगर भी थोड़ा सा एडेड है। ऑलराइट, अब दोस्तों बात करते हैं क्या ये प्रोडक्ट अच्छा है, क्या ये अच्छा नहीं है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले इसमें आप गौर फरमाने वाली बात यह है कि इसमें एडेड शुगर है सबसे पहले और इसे प्रिजर्वेटिव एडेड है। यस, तो सबसे पहले तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि इसमें एडेड शुगर भी है और प्रिजर्वेटिव है। अब वो कितना है क्या है वो बात की बात है कि इसमें कितना कम है ज़्यादा है, बट एडेड है। ओके, अब क्वेश्चन आता है कि जो real coconut water है क्या उसमें एडेड शुगर होती है? नहीं होती है। उसमें क्या प्रिजर्वेटिव होते हैं? नहीं होते हैं। तो हमेशा जो है मेरा जो पिक जाएगा coconut water के लिए वो है हमेशा real coconut water, because it's real. तो जैसा मैं हर एक वीडियो में बताऊँ तो जितना आप नेचर से जुड़े रहेंगे, जितना आप नेचुरल चीज़ें पियेंगे, उतना आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा instead of these packed item.
ओके, अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि आपको ये कब पीना चाहिए। सो let's say आप ट्रैवल कर रहे हैं या मान लीजिए आप कोई स्पोर्ट खेल रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, फुटबॉल खेल रहे हैं अपने दोस्तों के साथ या प्रोफेशनली भी, तो उस टाइम पे मैंने देखा है काफ़ी लोग जो है कोल्ड ड्रिंक पीते हैं ज़्यादा एनर्जी लेने के लिए, या रेड बुल पीते हैं स्पोर्ट खेलते टाइम या ट्रैवलिंग में, या फिर स्टिंग आजकल काफ़ी एक पॉपुलर ब्रांड है, उसमें बहुत ज़्यादा शुगर होता है, उसमें बहुत सारे कैफीन होता है, तो वो इन सब कोल्ड ड्रिंक इन सब चीज़ों का सेवन करते हैं। इंस्टेड ऑफ that अगर आप उसकी जगह आप ये प्रोडक्ट ले लें तो ज़्यादा बेनिफिशियल है। I know मतलब जब आप कोई स्पोर्ट खेलने जाते हैं तब वहाँ पे coconut water जो रियल वाला होता है वो मिलना पॉसिबल नहीं होता है। तो कोल्ड ड्रिंक, स्टिंग और इन सब की जगह अगर आप ये ले लेंगे वो उनसे बहुत ज़्यादा लाख गुना बेटर है। तो आप ये ठंडा आप पेपर बोट का coconut water पी सकते हैं। बट let's say अगर आपको coconut water ही पीना है और आपके पास एक्सेस है उसका, तो आप लोकल वेंडर से real coconut water आप पी सकते हैं। तो गाइज I hope आपको मेरी क्विक वीडियो अच्छी लगी होगी। So make sure you like this video, subscribe my channel and don't forget to comment. Enjoy your workout.